राजद की सरकार में कोई तरह के धांधला मामला आता है तो जंगल राज हो जाता है और एनडीए की सरकार में मामला आता है तो मंगल राज हो जाता है।
मैं किसान हूँ।
हाँ हाँ।
पंद्रह साल राबड़ी लालू के शासन काल में बिहार की जनता जंगल राज में, आतंकवाद में परेशान थी।
बहुत बड़े बड़े मस्जिद भी बन रहे हैं तो उस पर कोई सवाल नहीं होता है, हमारे मंदिर पर क्यों सवाल हो रहा है?
अभी भी हम कह रहे हैं कि मैं laluyadav के वोट दूंगा। laluyadav के ब्रांड हटा दीजिए तो उनके दोनों बेटे की क्या स्थिति होगा? कोई भैंस चराने के लिए नहीं रखेगा।
देखिए, हम अभी मौजूद हैं मदनपुर के खेल मैदान में और यहाँ कुछ महिलाएं, लड़की मौजूद हैं जो प्रैक्टिस करने आई हैं। लोकसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है, सरगर्मी तेज है और मदनपुर में पारा कितना गर्म है वह हम इन महिलाओं से जानेंगे कि इस बार जो चुनाव हो रहा है इन लोग इस बार किस मुद्दे पर वोट करेंगे। क्या नाम है आपका?
चांदनी गुप्ता।
कहाँ से हैं आप?
हम तो मदनपुर से हैं।
अच्छा,
बगोदर में ससुराल है।
बगोदर में, झारखंड में ससुराल है। अच्छा, तो इस बार जो चुनाव हो रहा है तो वोट तो करेंगे आप?
हाँ।
वोटर है ना?
हाँ।
तो किस मुद्दे पर वोट करेंगे?
हाँ।
किस मुद्दे पर इस बार वोट कर रहे हैं आप?
मुद्दे पे।
मोदी जी के।
मोदी जी को।
हम्म,
हम्म,
तुम्हारा नाम क्या है?
शिवानी गुप्ता।
शिवानी गुप्ता। कौन सी क्लास में पढ़ती हो Shivani?
Part two, part three.
Part three में पढ़ती हो।
हम्म।
आ, वोटर बन गई इस बार तुम?
नहीं, अभी तो नहीं।
नहीं बनी हो।
नहीं।
नहीं।
घर में नहीं बनी, नहीं बनी वोटर।
हम्म, हम्म,
घर में क्या माहौल है इस बार चुनाव को लेकर के?
क्या?
बताओ बताओ
क्या बोले?
बताओ बताओ।
मोदी जी तो स, स, सब कुछ कर रहे हैं, राम मंदिर भी बनवाए, वही
मोदी।
अच्छा
सारा कुछ कर रहे हैं, तो उन्हीं के तरफ वोट जाएगा।
अच्छा,
अच्छा काम कर रहे हैं वो अभी।
घर में क्या चर्चा है शिवानी, तुम बताओ।
घर में भी यही चर्चा है, मतलब मोदी जी के लिए लेकर, मोदी जी के बारे में, मतलब हाँ सब कुछ उन, उन्होंने बहुत अच्छा काम किए हैं, इसीलिए मम्मी लोग भी बोलती है उनको ही वोट देना है।
क्या? हम्म। अच्छा, तुमको अगर वोट देने का मौका मिलेगा तुम किसको वोट दोगी?
हम तो मोदी जी को देंगे, क्योंकि वो बहुत अच्छे इंसान हैं, हम देश के लिए बहुत अच्छा अच्छा काम किए हैं, इसलिए।
मोदी जी को क्यों देगी वोट? हम्म, कोई वैसा काम गिनवाओ जो उन्होंने किया है।
राम मंदिर बनवाए हैं, लॉकडाउन में बहुत सारा।
हम्म,
जनधन योजना का ये खाता खुलवाया है महिलाओं के लिए, सबसे
हम्म।
बोलने दीजिए, क्या क्या हुआ है?
अच्छा क्या है महिलाओं के लिए जनधन योजना का खाता खुलवाया है, जिससे महिलाओं का बहुत फायदा हो रहा है <laughs> हुआ है, और भी बहुत कुछ किए हैं।
हम्म, अच्छा, चलिए आगे और भी जानते हैं, कुछ लोग मौजूद हैं पर इन लोग से मिलते हैं और इन लोग से भी बातचीत करते हैं। क्या नाम है बाबू?
अमित कुमार।
इस बार लोकसभा का चुनाव है, पता है?
हाँ पता तो है।
किस मुद्दे पर क्या माहौल है इधर इस बार?
ठीक है माहौल।
किसका माहौल है?
rjd.
rjd।
laluyadav का? अच्छा, वोटर बन गए हो?
ना वोटर तो नहीं बने हैं, मगर घर से laluyadav के वोट देते हैं।
अच्छा, कहाँ घर है?
चांद बिघा।
घर में सब laluyadav को वोट करेंगे।
हाँ,
laluyadav को क्यों वोट कर रहे हैं बाबू?
laluyadav हम लोग के बहुत किए हैं। tejashwaiyadav आए से रोजगार कितना के नौकरी दिए।
अच्छा, तो इस बार रोजगार के मुद्दे, रोजगार के मुद्दे पर वोट करोगे? कर रहे हैं घर में।
तो हाँ करेंगे।
चलिए, क्या नाम हुआ?
अमित कुमार।
तो चलिए देखिए, ये थे अमित कुमार जिन्होंने बताया कि हम इस बार laluyadav को वोट करेंगे। आगे चलते हैं और खेल मैदान में खेल रहे हैं लोग, उनसे भी चर्चा करते हैं। देखिए, मदनपुर खेल मैदान में कुछ युवा जो हैं वह प्रैक्टिस करने आए हैं। आ, इन लोग से जानते हैं कि चुनाव की सरगर्मी जो तेज है वह पारा कितना चढ़ा हुआ है। आ, लोकसभा का चुनाव है, आ, क्या माहौल है इधर का?
इधर का तो अभी पूरा अच्छा ही माहौल है बना हुआ है।
किसके पक्ष में माहौल बना हुआ है?
अभी वही बीजेपी के पक्ष में हम, हम लोग भी हैं।
अच्छा,
आधा आधा भी सब बीजेपी के चलते ही है।
बीजेपी। बीजेपी को लोग क्यों पसंद कर रहे हैं इस बार?
वो अच्छा काम करते हैं।
कौन?
बीजेपी वाले।
बीजेपी वाले, मतलब मोदी जी।
मोदी, हाँ मोदी।
यहाँ से, यहाँ से सांसद भी बीजेपी के ही हैं।
हाँ हाँ, मेरा सब सब अपने लोगों के बारे में सोचते हैं बीजेपी वाले भी।
हम्म, तो इस बार अच्छा, युवा हो, खिलाड़ी हो, खेल के प्रति सरकार का कितना आ, सहयोग है?
बहुत सहयोग है। आ, पहले के जमा पहले तो हम लोग का कुछ उतना भी होता भी नहीं था, पर अब अभी बहुत ज़्यादा मान्यता उन्यता प्राप्त हुआ तो उस समय इस खेल से आप नौकरी भी ले सकते हैं, आगे भी बढ़ सकते हैं, अलग लेवल पर भी खेल सकते हैं आप।
हम्म, हम्म। नमस्कार, मैं मौजूद हूं अभी मदनपुर के खेल मैदान में और चुनावी चौपाल को लेकर के हमारे साथ खास मेहमान चार लोग जुड़ चुके हैं जो भाजपा से देखिए विकास कुमार उर्फ बबलू सिंह हैं, जो ये अपना पक्ष रखेंगे।
मैं भाजपा जिला उपाध्यक्ष पूर्व का रहा हूं, अभी वर्तमान में मुखिया ग्राम पंचायत चई नवादा से हूं और मैं अपने राष्ट्रहित के मुद्दों पे भाजपा के लिए आप लोगों से समर्थन चाहूँगा और समर्थन मांगने के लिए यहाँ उपस्थित हूँ।
ये था इनका परिचय, ये भाजपा से हैं। बगल में देखिए शमशेर जी हैं, ये jdu से हैं और ये jdu का समर, jdu का पक्ष रखेंगे। तो शमशेर जी नमस्कार।
नमस्कार।
आ, आ, हाँ, अपना परिचय बता दीजिए।
हाँ, मैं शमशेर कुमार सिंह, jdu प्रखंड अध्यक्ष मदनपुर।
चलिए, बगल में हमारे साथ जुड़े हैं संजीव कुमार सिंह, जो congress के पूर्व प्रखंड अध्यक्ष हैं, वर्तमान में भी अभी congress में हैं और ये congress के पक्ष रखेंगे।
और
सर नमस्कार।
नमस्कार, मैं संजीव कुमार सिंह, हम congress के प्रतिनिधि के रूप में यहाँ उपस्थित हुए हैं। इंडिया गठबंधन के तरफ से हम हैं। इंडिया गठबंधन के हमारा जो प्रत्याशी अभय कुशवाहा हैं, उनके पक्ष में हम।
चलिए, ये इस मुद्दे पर हम आएंगे, तब तक पहले परिचय करा लेते हैं आप लोग से। ये देखिए धनंजय कुमार यादव जी हैं, जो युवा राजद के प्रखंड अध्यक्ष भी हैं और यहाँ इस पैनल में राजद का पक्ष रखेंगे। तो धनंजय जी नमस्कार।
नमस्कार।
अब हम चलते हैं सीधा भाजपा के पास, क्योंकि भाजपा के जो हैं औरंगाबाद में तीन बार से सांसद सुशील कुमार सिंह हैं और वर्तमान में भाजपा उन्हें प्रत्याशी बनाया है, टिकट उन्हें दिया है। तो सबसे पहले इनके पास चलेंगे और सबसे पहला सवाल है कि भाजपा को क्यों इस बार फिर पुनः वोट दे लो,
बहुत धन्यवाद, सवाल बहुत सही है। भाजपा एकल ऐसी पार्टी है जो जमीनी स्तर से लेकर के राष्ट्र स्तर तक के लोगों का एक कंबाइंड है, संगठित पार्टी है। अनुशासन, अनुशासनमय तरीके से इसका पार्टी में सारा कुछ विस्तार होता है। और मैं आपको बताऊं, उपस्थित जनता को भी पता है कि माननीय मोदी जी के कार्यकाल ये 10 साल का जो रहा, वो 10 साल के कार्यकाल में उस सुदूरवर्ती बैठे इलाके में कोने-कोने जन-जन तक जो लाभ मिला किसी न किसी रूप में, और इसी मुद्दे को लेकर के हम जनता के बीच जा रहे हैं। जो मैं काम किया, ऐसे मैं बताऊं कि भाजपा एनी टाइम चुनावी मूड में रहती है, इसलिए कि काम बोलता है ना, काम हमारा इतना है, मोदी जी का काम इतना है लोगों के बीच में, वो काम के मुद्दे पे हम लोगों के बीच में जाते हैं और अपना समर्थन मांगते हैं।
तो इसीलिए आपको वोट दिया जाए।
बिल्कुल, मेरी काम, अगर काम का दाम मिलता है तो काम का मजदूरी भी मिलना चाहिए, उस मजदूरी के ख्याल से मैं जाता हूँ लोगों के पास।
चलते हैं, राज, राजद वाले हंस रहे हैं, इनसे, इनसे पूछ लेते हैं, वो तो कह रहे हैं काम की मजदूरी इस बार हम लोगों को मिलेगा।
भाजपा के पास विकास का कोई मुद्दा नहीं है, सिर्फ जात पात हिंदू मुस्लिम कर कर वोट लेना चाहती है। और इस बार पूरे देश में भाजपा का काफ़ी विरोध हो रहा है और निश्चित तौर पर वह अपनी मुखारबिंद से बार बार इस चीज़ को बोला जा रहा है कि 400 पार, यानी उसकी मंशा है कि 400 पार कर कर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब का जो संविधान है उसको नहस तहस करने की पूरी प्लानिंग हो चुका है।
देखिए संविधान को कह रहे हैं इन लोग, देखिए ताली भी बजने लगा, तो ले लेते हैं कुछ लोग इन लोग से राय। क्या नाम है आपका, कहाँ से हैं?
अमित कुमार, चांद बिघा।
अच्छा, इस बार चुनाव है, क्या माहौल है?
माहौल है rjd के वोट देना है और का माहौल रहेगा।
देखिए ये rjd कह रहे हैं, भाजपा से लेते हैं जवाब। देखिए कह रहे हैं कि संविधान जो है वह खतरे में है। कैसे खतरे में?
यही तो नारा है, यही तो परिवारवाद से ऊपर उठ के सोचने की जरूरत है। मैं कहता हूं कि संविधान जो हमारा आज है, आप भाजपा में उठा के देख लें, ये राष्ट्रपति कौन है, और वैसे हर जात बिरादरी का समावेजन भाजपा में है या नहीं है। कहाँ जात से ऊपर उठने की बात होती है? जात, इसमें सारे जातों का समावेजन एक, एक, एक ही पार्टी ऐसी भाजपा है जहां हर जातों की मान सम्मान सुरक्षित है। और वही नहीं, मैं आपको बताऊं कि उस दौर से भी हम गुजरे हैं, वो 15 साल पीछे का जो दौर आप सब देखेंगे या जानते होंगे, रुख खड़ा हो जाता है सोचने के बाद। आज उस दौर से, लालटेन युग से निकल के हम तो लाइन के युग में आ गए, बल्ब एलईडी के युग में आ गए। अब उस जो दौर का जो बातें थी वो जेहन में आज भी गूंजता है जो 15 साल पूर्व में था। आज मोदी जी का जो स्थिति है, मोदी जी का जो काम का स्थिति है, हर युवा के बीच में, हर गरीब के बीच में, हर महिला के बीच में, हर वो भूमिहीन के बीच में।
महिला की बात बता रहे हैं, महिला की बात congress से हम ले लेंगे। अब महिला की वो बात बता रहे हैं कि सुरक्षा की।
निश्चित तौर पर यह महिलाओं के क्या स्थिति इस देश में है वह बहुत दूर की बात नहीं है। आपको जल्द में एक महिला मेडल जीत कर आई, उनके साथ रोड पर क्या किया गया, या और जो मोदी जी का जो संसदीय क्षेत्र में है वहाँ की लड़की के साथ क्या किया है, दुनिया जानता इस बात को है निश्चित तौर पर। और एक बात ए, बहुत
आपका आपका कहने का मतलब है कि महिला सुरक्षित नहीं है भाजपा सरकार में?
नहीं, सुरक्षित नहीं है भाजपा सरकार में। और एक सवाल उन्होंने बहुत अच्छा कहा, परिवारवाद की नारा इन्होंने देने का काम किया अभी जस्ट, तो मैं इस पर डिटेल रूप से आपको बता देना चाहते हैं कि अभी जो पहली चरण का जो चुनाव हो रहा है, इसमें आपने, आप तो मीडिया भाई हैं, आपको तो सारे चीज़ को जानकारी है। यह चारों जो सीट है, औरंगाबाद से लेके जमुई से लेके नवादा से लेके गया तक, यह चारों भाजपा अपने परिवारवाद का टिकट देने का काम किया है। चाहे औरंगाबाद की बात हो, मैं सुशील कुमार सिंह जी को मैंने यह जानकारी देना चाहते हैं कि यह लूटन सिंह के बेटे हैं और लूटन सिंह खुद congress से पहले सांसद और विधायक रह चुके हैं, तो ओरिजिनल ओरिजिनल परिवारवाद तो भाजपा में है।
चलिए देख लीजिए, ताली भी बजने लगा। अब जदयू हंस रहे थे यहाँ पर, परिवारवाद की बात और सुरक्षा, महिला सुरक्षा की जब बात हो रही थी तो जदयू वाले हंस रहे थे। क्या कहना है बताइए, बड़े हंस रहे थे।
पहले तो चितरंजन जी आपको चुनावी के समय में चुनावी चौपाल रखने के लिए बहुत बहुत बधाई के पात्र आप हैं।
चलिए चलिए, आपको भी धन्यवाद।
ये जो धनंजय जी बोल रहे हैं जातवाद और अथी हिंदू और मुस्लिम करती है भाजपा, और हम कह रहे हैं कि इनके पास जब अपना दल का उम्मीदवार भी नहीं है चुनाव लड़ने के लिए, और जीतने के बाद क्या कहेंगे?
अच्छा,
जिस दल में उम्मीदवार ही नहीं है चुनाव लड़ने के लिए, उम्मीदवार भी जदयू से लेना पड़ा, तो जब जिस दल में उम्मीदवार नहीं है फिर भी कहाँ क्वेश्चन कहाँ से रह गया?
अच्छा,
क्या जिस दल में उम्मीदवार नहीं है।
लीजिए तो, तो बड़ा आरोप लग रहा है, बड़ा आरोप लग रहा है।
औरंगाबाद का इतिहास में यह पहली बार लालटेन छाप से चुनाव चिन्ह अभय कुशवाहा जी आए हैं।
अच्छा,
और यह राजनीतिक क्षेत्र में टिकट मिलना नहीं मिलना ही पार्टी से पार्टी बदलता है, यह संसारिक रूल शुरू से नियम रहा है, यह कोई नई बात नहीं है कि इस पर विशेष रूप से फोकस किया जाता है। और मैं वादे के साथ और पूरा विश्वास के साथ मैं यह कहना चाहता हूं कि औरंगाबाद इस बार लालटेन छाप चुनाव चिन्ह है, चूंकि जब भी महागठबंधन से लड़ा लोग, लेकिन लालटेन छाप चुनाव चिन्ह नहीं मिला, और यह सबसे सुंदर चुनाव चिन्ह है। और इस बार निश्चित रूप से दो लाख से अधिक वोटों से अभय कुशवाहा ने झंडा फहराने का काम करें औरंगाबाद की धरती।
यहाँ पर समर्थक जो है वो राजद के हैं। भाई इधर आइए, इधर आइए, इधर आइए, बड़ा मुस्कुरा रहे हैं, क्या बात है?
बस मुस्कुरा रहे हैं इसलिए कि औरंगाबाद से जो सीट है ये rjd का रहा है और हमेशा रहेगा।
हाँ, कैसे? तो पहले तो congress लड़ती थी यहाँ से।
अरे पहले का बात अलग था, पहले का दौर अलग था, अब आ गया हम लोग का दौर।
हाँ, हम्म,
अब हम ही लोग के दौर में रहेगा सिर्फ rjd, बस बस।
सिर्फ rjd.
और।
देखिए सिर्फ rjd कह रहे हैं लोग यहाँ।
बिल्कुल बिल्कुल, जैसे अब आज के युवाओं का सोच बहुत अच्छा है, पक्षधर पक्ष रखनी चाहिए, लेकिन वो लालटेन युग से हम कोसों दूर हो चुके हैं, फिर उस युग में जाना शायद हम नहीं चाहेंगे।
अच्छा,
हम सारे लोग शिक्षित हो गए, अब वो दौर नहीं है जिस दौर में हम सब पहले रहते थे।
अच्छा, पीछे एगो बाबा मुस्कुरा रहा है, चाचा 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 आते हैं आप लोग के पास, आइए इधर आइए, इधर आइए, इधर इधर, अरे इधर आइए, इधर आइए, इधर, काहे काहे का का दिक्कत है? अरे भागने लगे, चलो बताइए बताइए बताइए, नौजवान लोग भी उत्साहित है।
एक बात बताइए, 2014 से अभी तक 10 साल तो हो गया है बीजेपी का। ये बताइए 10 साल के अंदर महंगाई देखिए, बिजली बिल देखिए, या राशन का बिल, गैस देख लीजिए, ये सब कितना बढ़ा है रेट, एकदम डबल से ट्रिपल चा, चार गुना हो गया है।
चलिए ले ले जवाब उनसे, जवाब ले लेते हैं। महंगाई बढ़ा है।
बिल्कुल महंगाई बढ़ा है तो हम किसान का जो दर था वो भी बढ़ा है, हमारा ग्राफ भी बढ़ा है। महंगाई अगर बढ़ा तो रोजगार बढ़ा, और रोजगार बढ़ा है इसलिए आप लोगों को लग रहा है। कल के दौर में जब हम थे तो आज देखिए आप कहते हैं राशन, राशन तो पाँच साल पूर्व माने कोरोना काल से अभी तक आप लोगों का फ्री राशन मिल रहा है, कभी मिलता था क्या? पहले के साथ सरकार में तो वो एपीएल, बीपीएल और अंत्योदय से बांध दिया गया था, कितने लोग लाभ लेंगे। अब तो आम जनहित में ये है, हर किसी के घर में दाल सब्जी रोटी मयसर हो रहा है। ये पाँच के जी अनाज पहले कभी मिलती थी क्या? पाँच लाख तक का फ्री इलाज कभी मिलता था क्या? आप एलईडी बॉल कभी देखे थे क्या? आप ये लालटेन युग में थे, उस युग में कभी बिजली देखे थे क्या? कहीं कहीं गांव में दिख जाता था तो लगता था कि यहाँ बिजली हमारे यहाँ काश होता। आज हम उस एलईडी बॉल में चारों तरफ उजा-, उजाला में जब आए तो हमको शायद अब लालटेन की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो दौर अलग था जिस दौर की बात कर रहे हैं।
congress से ले लेते हैं, काफ़ी वरिष्ठ नेता हैं, बुजुर्ग भी हैं। तो देखिए ये तो कह रहे हैं कि लालटेन का युग खत्म हो गया। और आपसे एक सवाल है, खास करके congress से, परंपरागत सीट रही थी congress का ये औरंगाबाद, इस बार आपको laluyadav छीन लिए सीट को।
यह बात तो सही है कि यह सीट जो है congress का परंपरागत सीट था। यहाँ से नवासी में श्यामा जी लड़े, फिर निन्यानवे में श्यामा जी लड़ी जो सांसद बनी, फिर 2004 में निखिल बाबू लड़े, वो सांसद बने, नौ में चुनाव हार गए। नौ के बाद चौदह में पुनः congress के सीट मिला, निखिल बाबू लड़े लेकिन चुनाव हार गए। यह सीट congress के परंपरागत सीट थी, मगर गठबंधन धर्म का भी पालन किया जाता है। बिहार में इंडिया गठबंधन के साथ congress पार्टी है। congress पार्टी प्रयास किया कि यह सीट congress के खाते में जाए, मगर बिहार में बड़ा दल के रूप में राष्ट्रीय जनता दल है। राष्ट्रीय जनता दल के नेता अपने समझ से उचित नहीं समझे। इसके बाद यह सीट राजद के खेमे में चला गया, राजद के पार्टी के तरफ से।
नहीं, नहीं, अच्छा, नाराज, नाराज बताए जा रहे हैं आप लोग, नाराज हैं या नहीं?
कोई कोई नाराजगी नहीं है।
कोई नाराजगी नहीं है।
यह हम लोगों का प्रयास था कि औरंगाबाद सीट congress के मिले, निखिल बाबू के मिले। निखिल बाबू के नहीं मिला अब जब शीर्ष नेतृत्व जो हमारा है congress पार्टी का, जब वह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर करके प्रदेश अध्यक्ष की अथी में
नहीं नहीं, प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात कर रहे हैं, राजद तो पहले ही सीट बांट दिया, सिंबल दे दिया।
ठीक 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 सिंबल दे दिया।
हाँ।
पहले चरण का जो चुनाव है उसमें चार जगह वो दे दिया, तो दे दिया। जब लास्ट नामांकन के तिथि बचा उस दिन समझौता हुआ। समझौता में औरंगाबाद सीट congress के खाते में नहीं गया, शेष नौ सीट congress के खाते में गया। तो जो तय हो गया उस तय के मुताबिक हमारा जो नौ गो congress के जहाँ उम्मीदवार हैं वहाँ हमारे लोग रहेंगे, राजद के लोग रहेंगे, सीपीआई सीपीएम माले के लोग रहेंगे। जहाँ राजद के उम्मीदवार हैं, जैसे औरंगाबाद की बात करते हैं, तो यहाँ भी congress के लोग हैं, सीपीआई सीपीएम राजद जो सारे लोग मिल करके ज्वाइंटली चुनाव हम लोग लड़ रहे हैं और हम लोग चुनाव जीतेंगे।
आप लोग चुनाव जीत रहे हैं?
हाँ, जीतेंगे।
देखिए चुनाव जीत रहे हैं तो आप इधर कुछ बात करने के लिए हमारे साथ चाचा, उस समय तो आप काहे भाग रहे थे?
हम परंपरागत की बात जो बोल रहे हाँ तो भाग रहे थे, जैसे आप लोग पूछ रहे हैं, परंपरागत की बात तो यहाँ congress की सीट रही थी और बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि निखिल कुमार का इस बार टिकट मिलता तो निश्चित जीत था, लेकिन ये जो निखिल कुमार का जो टिकट कटा, ना जाने आला कमान कैसा डीलिंग करता है, शेयरिंग हो रहा है, इधर नॉमिनेशन हो रहा है, लेकिन ये निखिल कुमार न्याय का मूर्ति थे।
ना ना, अच्छा अभी भाग रहे थे, काहे भाग रहे थे? हाँ। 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 अच्छा। अच्छा।
इनको अगर महागठबंधन में देखा जाए तो पूरे हिंदुस्तान में बताते हैं कि महागठबंधन में निखिल कुमार नहीं कोई होगा। निखिल कुमार न दागी है न दागेबाज है, एक ऑनेस्ट आदमी है। बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि जो निखिल कुमार का आया मूर्ति का टिकट कटा न्याय मूर्ति का, उसके लिए बहुत दुख है। लेकिन हम लोग को ऊपर से गठबंधन हो चुका है, हम लोग गठबंधन धर्म निभाएंगे, लेकिन ये महागठबंधन के लिए शुभ संकेत नहीं है। और ये राहुल जी का भी ऐसा जो करेंगे बिहार में पूरे, तो बिहार में झंडा लेने वाला कोई नहीं बचेगा।
अच्छा।
इसलिए हम लोग अभी गठबंधन धर्म को जरूर निभाएंगे।
नहीं नहीं, आप जो आप जो बोल रहे हैं झंडा ले, तो इसका इससे तो साफ प्रतीत हो रहा है कि आप नाराज हैं।
नहीं नाराज हैं निखिल कुमार के लिए जो ऐसा टिकट कटा है, जो न्याय का मूर्ति है, ऐसा अभी तक टिकट एक भी नहीं हुआ। जो महागठबंधन में हम बताते हैं, चाहे कितना हो बड़ी हो, निखिल कुमार नहीं हो सकता है। निखिल कुमार बहुत।
बगल में एक भाई है, बगल में एक भाई, इनसे ले लेते हैं। बताइए क्या नाम है आपका?
उपेंद्र कुमार।
मदनपुर में क्या माहौल है इस बार?
माहौल बहुत बढ़िया है। जो ऑडियंस है उस अंदर से खुशी जो है वो हमको बहुत अच्छा लगा।
हाँ। क्या लगा?
जो प्रस्ताव लड़का रखा, अंदर से जो उत्साह है उन लोगों में खुशियाँ है।
क्या लगा आपका क्या मनसा है इस बार?
मनसा चारों जो है उस चारों में हम जुड़े हुए हैं, ठीक है, बट रह गया कि अभी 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 कुछ बोल नहीं सकते, सुनिए ना, अभी कुछ हम नहीं, कुछ नहीं जो है बोल सकते हैं अभी, क्योंकि चारों हमारे मित्र हैं।
अच्छा, चारों में जुड़े हुए है ना, भाजपा, राजद, jdu, congress सब में। हाँ। ना ना, चारों तो अपना अपना पक्ष रख रहे हैं।
नहीं अभी अभी कुछ नहीं बोल सकते हैं हम।
ओ मतलब आप साइलेंट में से हैं।
हाँ।
चलिए कुछ सवाल देखिए इधर ले लेते हैं। भाई साहब कुछ आवाज़ लगा रहे हैं, क्या नाम है?
अजय यादव नाम हुआ हमारा।
अच्छा, यादव जी।
यादव जी हैं।
हाँ, तब तो laluyadav होंगे।
laluyadav हैं विचारधारा तो laluyadav का ही है, मगर कहना चाहते हैं जैसे कि हमारे ये पंचायती सदस्यीय क्षेत्र जो सुशील बाबू दस साल से हमारे अठारह साल से हैं, हम उन हम उनको इस क्षेत्र से बहुत बहुमत से जिताएं उनको कार्य करने के लिए।
हाँ। दस साल से ना, अठारह साल से हैं। हाँ।
अभी तक हमारा जो कोयल नहर का
ए, कहते हैं कि यादव जी वोटें नहीं देते हैं भाजपा को जा हाँ?
वोट नहीं देते हैं तो कैसे जीत जा रहे हैं? बिना वोट दिले जीत जा रहे हैं, बिना वोट दिले तो जीतेंगे नहीं।
अच्छा, तो यादव जी वोट देते हैं।
एकदम एकदम दिए दिए थे तब न जीते, दिए चाहे नहीं दिए फिर भी तो जीते हैं ना।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो आबरी क्या कर रहे हैं आप लोग?
हैं अबरी तो जैसे कि हमारे जो बदलाव का चांस है, और बदलाव में congress जैसे कि एनडीए का तो यहाँ पर ही खैर ख़त्म है, समझ गए।
आबरी congress एकदम खत्म है।
एनडीए बोल रहे हैं, congress और हम लोग जो जुड़े हैं तो हम लोग का यहाँ पर ही जो ऊपर से जो आए हैं तो दे करके जो अभय कुशवाहा को भेजे हैं हम उनको हम लोग पूरा बहुमत से जिताने का कार्य कर रहे हैं।
अच्छा, एनडीए खत्म है। हाँ, देख लीजिए, पूरा बहुमत से कह रहे हैं पूरा। हाँ
हम लोग के congress के औरंगाबाद संसदीय क्षेत्र में जो हम लोग के साथ हुआ है, हम नहीं बोल रहे हैं, पूरा औरंगाबाद संसदीय क्षेत्र में, हाँ सुन, औरंगाबाद संसदीय क्षेत्र की बात बता रहे हैं, पूरे congress कार्यकर्ता की हत्या कर दी गई।
हाँ, ना ना, आप ही बोल रहे हैं। हाँ, लीजिए भाजपा से पूछ लेते हैं, congress कार्यकर्ता की हत्या कर दिया गया।
बिल्कुल कहना भी सत्य है।
हाँ
पार्टी में जब कोई भी कार्यकर्ता या नेता उस टाइप का लगता है और उसके बाद जब उसका टिकट कटता है तो स्वतः ऐसी विचलन स्थिति होती है और लाजमी है।
हाँ,
टिकट कटा है, भावना है, व्यक्त कर रहे हैं। मैं इनकी बातों से सहमत हूँ। कोई मैं बिल्कुल, मैं तो तकरीबन इनको 25 साल से जानता हूँ।
लगते हैं कि पक्का कांग्रेसी हैं वो।
ये कांग्रेसी रहे हैं, कट्टर कांग्रेसी रहे हैं, मैं इनको जानता हूँ।
अच्छा,
तो कहीं ना कहीं इनके दिल में कसक है कि वो हमारे पुराने छविदार नेता जो थे उनको इस बार बेदखल किया गया लोकसभा से।
नहीं नहीं, वो तो अभी तो congress बता रही थी कि दो बार हार गए थे चुनाव, इसी वजह यह वजह बना होगा कट जाने का टिकट।
वजह ये, वजह ये बना होगा, ये, ये थोड़े ना ये कर रहे हैं, इनको भी गम है, मलाल तो है ना। हम कार्यकर्ता जब किसी दल में लग करके काम करते हैं तो उम्मीद पालते हैं कि भाई आने वाला दिन हमारा भी होगा, और उस उम्मीद के तहत हम
अच्छा अच्छा, हत्या हत्या कर दिया गया तो राजनीति से पूछ लेते हैं काहे हत्या कर दिया भाई। और देखिए भाई, कांग्रेसी लोग जो हैं वो कह रहे हैं कि congress का हत्या कर दिया गया है, कैसे हत्या हो गया?
ऐस-, ऐसी कोई बात नहीं है। congress के पूरे बिहार में और औरंगाबाद में निश्चित तौर पर जल्दी में बैठक हुआ था और उस बैठक में congress के पूरे कार्यकर्ता पूरे मजबूती के साथ महागठबंधन के समर्पित उम्मीदवार अभय कुशवाहा जी, जी को जिताने के लिए संकल्प लिए थे।
आइए आइए मैदान में,
और मैं एक भाजपा जी और मैं एक सवाल भाजपा के माननीय बड़े भाई जी बबलू भाई से करना चाहते हैं कि इतनी ही बड़ी मलाल था भाजपा को निखिल कुमार सिंह के लिए, तो सुशील बाबू लगातार जीत रहे थे, इस बार निखिल बाबू को भाजपा से ही टिकट मिल जाती तो बेहतर होता।
मतलब का निखिल कुमार जो थे वो कमजोर थे।
निखिल बाबू को चुनाव में आने के बाद जो है से भाजपा कार्यकर्ता को जिताने में बहुत आसानी होती थी, क्योंकि जो वहाँ सिचुएशन जो सिचुएशन होता था, क्योंकि लगातार हार का जो हुआ ना अंतराल वो काफ़ी ज़्यादा रहा, हाल हार का अंतराल।
अच्छा, ये इन्होंने ये काहे बता रहे हैं आपकी आसानी होती थी। अच्छा, ना ना, अच्छा अच्छा, कोई तो ये बोल रहे हैं जदयू वाले।
देखिए पत्रकार महोदय, इन लोग ठीक है निखिल बाबू के टिकट काटा या congress के टिकट, लेकिन congress या rjd के कार्यकर्ता से तो उम्मीदवार बनाया जाता।
हाँ, अच्छा,
किसको किसको इच्छा न होता है कि हम नेता बने, आगे बढ़े। ये इतना संघर्षशील पार्टी है, अथी है, और ये आधा घंटा पहले शपथ लेते हैं और ये आपको बता देते हैं।
नहीं, आधा घंटा सुनिए, सुनिए, ना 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 ना, एक चीज़ है, शपथ आधा, रुक जाइए, मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात, मेरी बात सुन लीजिए।
पहले सदस्यता लेते हैं।
आधा घंटा शपथ लेने की बात करते हैं तो आपके भी जो नेता है मुख्यमंत्री nitishkumar, वो अभी पंद्रह मिनट पहले, रुक जाइए, मेरी बात सुनिए, मेरी बात, मेरी बात सुनना, मेरी बात सुनिए।
नहीं तो वैसे ही वही नहीं तो सुनिए ना एक मिनट आपके आपके सुनेंगे।
अच्छा
अभी आपके आने के पहले इन्हीं लोग बोल रहे थे कि पल, पलटू है nitishkumar, तो वही लोग उदाहरण दे उदाहरण दे रहे हैं कि देखिए कि किसे पलटा कहा जाता है कि आधा घंटा पहले सदस्यता लेते हैं rjd से और उनको लोग सारा कार्यकर्ता को, मेहनती कार्यकर्ता को, मैंने अनगिनत कार्यकर्ता औरंगाबाद में congress और rjd का है कि जो चुनाव लड़ने में सक्षम है, उस सारे कार्यकर्ता को दरकिनार करते हुए एक वैसा कार्यकर्ता को उम्मीदवार बनाया गया है जो नारी सशक्तिकरण को कितना अच्छा उदाहरण पेश कर रहे हैं, जो वीडियो वायरल हुआ था, समझे कि ना, वैसे उम्मीदवार को औरंगाबाद में लोकसभा संसदीय क्षेत्र से उम्मीदवार बनाया गया है। ये मैंने सोचने पर विमर्श है औरंगाबाद के जन पूछा जाए।
congress से पूछ लेते हैं भाई, अ, गलत प्रत्याशी को टिकट कह रहे हैं कि दे दिया गया है।
टिकट महागठबंधन के तरफ से या टिकट जो दिया गया है राजद की तरफ से दिया गया है। अब इसमें राजद के जो नेतृत्व करता है या जो आला कमान का ही है, congress में तो आला कमान,
नहीं, नहीं, jdu जो कह रही है कि पंद्रह मिनट पहले, अ, अ, इस्तीफा देते हैं और सदस्यता ग्रहण करते हैं और टिकट मिल जाता है, इनको क्या कहिएगा आप?
इनको हम क्या कहेंगे इसके बारे में तो हम कुछ कह नहीं सकते हैं, यह पार्टी नेतृत्व का निर्णय है।
नहीं, nitishkumar के पार्टी के ही हैं नेता, तो nitishkumar भी तो पलटते हैं उसी तरह से।
नीतीश कुमार, nitishkumar अभी तक नौ बार पलट गए हैं।
अच्छा,
पलटी मारने के एक्सपर्ट हैं, तो पलटी मारने के बारे में हमारे भाई नहीं कह पाएंगे। अभी लोकसभा चुनाव के बाद फिर पलटी मारेंगे, हम आपको कह रहे हैं।
कह रहा है कि पलट
लोकसभा चुनाव के बाद निश्चित पलटी, निश्चित पलटी मारेंगे। इसमें कहाँ, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है, पलटी मार हुआ ये है।
निश्चित पर पलटी मार है nitishkumar.
देखिए चित्रानंद जी, रह गई उम्मीदवार को, तो 2019 में उपेंद्र कुमार वर्मा jdu से जाके हम के उम्मीदवार बने थे, महागठबंधन का उम्मीदवार बने थे, और आज वो भा-, भारतीय जनता पार्टी के सदस्यता ग्रहण किए दो दिन पहले।
हाँ, अच्छा,
तो इन लोग इतना इतराए नहीं, चुनाव के बाद उमेश कुशवाहा भी चाहे तो पुनः jdu में आवेंगे, अभय, अभय कुशवाहा जी पुनः चाहे तो jdu में आवेंगे और ना तो भाजपा के सदस्यता ग्रहण करेंगे।
उमेश कुशवाहा नहीं, अभय कुशवाहा। देखिए बड़का आरोप लगा रहे हैं कि चुनाव जीतना, आप लोग अगर चुनाव जीत,
इनकी सवाल कहना जो है वो अपने आप से तो जायज समझ रहे हैं कि मैं इस चीज़ को नहीं समझ रहा हूँ। एक विधायक और एक सांसद का बात क्या कर सकते, जब इस राज का जब मुख्यमंत्री जब नौ नौ बार पलटी मार सकते हैं तो इसमें विधायक और सांसद की बात करना उचित हम नहीं समझते हैं।
पूछते हैं भाई पलटी मार को आप लोग काहे बार बार ले ले रहे हैं?
एकदम।
देखिए, पलटी मार परिस्थितियां होती है।
अच्छा,
आपके घर में हम रहना चाहें और आप हमको घुटन महसूस कराएं तो लाजमी सी बात है कि हम आपके घर से निकल के किसी और के घर में जाएंगे ही जाएंगे।
तो आपके घर से भी तो भाग गए थे।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं उनकी कमी महसूस होता है, उनको खतरा खटकता था तो वो दल से गए हैं इधर उधर, इसकी तो जगहसाई थोड़ी हुई, हमें भी खेद है, लेकिन राजनीति में कुछ भी संभव है, ये आप जान लें, कुछ भी संभव है।
आप नहीं मानिएगा ना मानिएगा। हाँ बोलिए।
इसमें राहुल जी का कमी है कि जो शेयरिंग सीट जो हो congress की जो जीत थी, पक्की जीत थी, जो सीट नहीं ले पाई, जैसे पूर्णिया में पप्पू जी को देखिए, अब क्या ताना कसे हुए फिर भी निर्दलीय चुनाव लड़ गए।
हाँ अच्छा,
तो इस तरह से congress अपना सीट जो जीतने वाला था उसे नहीं लिया। आला कमान को इसमें गलती है।
आपका आपका कहने का मतलब है congress का अस्तित्व खतरे में है।
नहीं, खतरे में ना, हम लोग गठबंधन में गठबंधन धर्म का निभाएंगे, लेकिन जो मेरा दुख है, दर्द है, उसको निकाल कर बाहर कर रहा हूं। अभी भी congress इस पर आए और इस पर जो हमारा शेयरिंग सीट में आवे, जो जीतने वाला बिहार में उसको नहीं दिया जा रहा है, जीता जीतने के लिए देर जा रहा है, सिवान तो हुआ लड़ जाइए, तो औरंगाबाद छोड़ दे, ये सब सुनिश्चित जीत था। औरंगाबाद मैंने, मैंने वादा डंके की चोट से बोल रहा हूँ, दावे के साथ से, कि निखिल कुमार का बारह बजे दिन में जीत हो जाता।
अच्छा,
मैं इस पर नहीं कह सकता हूं, इस पर कमेंट नहीं कर रहा हूं, लेकिन पूरा जनता का यह आभास था कि निखिल कुमार के आते ही बारह बजे दिन में जीत हो जाता। ऐसा तो congress को हत्या कर दिया गया।
देख लीजिए, congress के कह रहे हैं कि हत्या कर दिया गया, बार बार ही कह रहे हैं कि congress की हत्या कर दिया गया,
उनका निजी विचार है, हर व्यक्ति अपना विचार व्यक्त करने के लिए स्वतंत्र है।
लेकिन jdu काफी
हम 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 दल के प्रतिबद्धता से बंधे हुए हैं, एक लक्ष्मण रेखा खींचा हुआ है, जो निर्णय हुआ है सर्वसम्मति से हुआ है, गठबंधन के सभी नेताओं के शुभेच्छा मन से हुआ है, इसलिए जो हुआ है यहाँ हम लोग जो राजद के उम्मीदवार हैं उनके पक्ष में गोलबंद है। सारे जो भी घटक दल हैं इंडिया गठबंधन में, सारे लोग एकजुट होकर के उनको मदद करेंगे और हम लोग यहाँ से विजयी पताका फहराएंगे।
देख लीजिए कह रहे हैं कि जीते।
देखिए देखिए रह गई congress का पत्रकार महोदय, ये मजबूरी है। कुछ दिन पहले ही tejashwaiyadav बयान दिए थे कि जो congress के सीट देंगे उस सीट पर लड़ना है ना तो अपना निर्णय डिसीजन लेने के लिए स्वतंत्र है। तो यहाँ तो congress का मजबूरी है। और रह गई गठबंधन धर्म पालना अथी करने के लिए अभी बोल रहे हैं, बहुत वरिष्ठ कांग्रेसिया हैं मनो, मनोज भैया, इन लोग इन लोग का निखिल बाबू के टिकट कटाने में यहाँ का कार्यकर्ता का भी अहम भूमिका है। रह गई गठबंधन धर्म निभाने का, बताते हैं बताते हैं रह गई गठबंधन जो कह रहे हैं ना कि हम लोग गठबंधन धर्म का पालन करते हैं, तो 2020 में ये उदाहरण है इन लोग का गठबंधन धर्म का पालन कि पूरे के पूरे मदनपुर का प्रखंड कमेटी congress का पूरे के पूरे गठबंधन धर्म को अथी करते हुए, उल्लंघन करते हुए एक निर्दलीय प्रत्याशी को उम्मीदवार जो बने थे, वो आप भी जानते हैं, पूरे के पूरे congress कमेटी का सदस्य समर्थन में चले गए थे।
ना ना ना, कौन कौन कार्यकर्ता टिकट कटा दे?
उस समय गठबंधन धर्म कहाँ, वही तरह आ, आ, आज हिम्मत है, उस समय इसलिए ना गठबंधन उल्लंघन किए थे आप, क्या आप लोग के मुताबिक उम्मीदवार नहीं आया, आपका पसंद का उम्मीदवार नहीं आया, तो आज भी जब दुख है तो आज जब कौन बात के डर, डर रहे हैं, आज भी समर्थन आप अथी कर सकते हैं। तो इन लोग rjd के अथी से एकदम डरे हुए हैं।
देखिए congress पर बड़ा अच्छा ले लेते हैं congress, अच्छा congress से ले, अच्छा congress से ले लेते हैं अब बयान।
हाँ ले लीजिए।
देखिए ये कह रहा है कि पूरा जो congress का जो ये पार्टी था, प्रखंड कमेटी था, वह निर्दलीय के समर्थन में आ गया था।
पीछे जो भी हुआ गलत हुआ था, जो भी हुआ था गलत हुआ था।
अच्छा
भूल सुधारने के लिए भविष्य में गलती ना हो, गठबंधन पर किसी तरह के आंच ना आए, हम लोग पूरा इंटैक्ट हैं और महागठबंधन के प्रत्याशी के प्रति समर्पित हैं और हम लोग उनको जिताएंगे।
देखिए ये तो कह रहे हैं कि जिताएंगे।
तो वो तो 2020 में मत किए नहीं थे, तो वही कर, हम तो कह रहे हैं कि इन लोग का भी आज congress का ये स्थिति जो हुआ है, सुनिए, दुख नहीं है, हम लोग तो गठबंधन में है ही नहीं थे, हम लोग
अच्छा 2020 वाला, अच्छा दो हज़ार, दो हज़ार बीस वाला दुख है क्या आप लोग?
गठबंधन में थे ही नहीं, ये तो घड़ियाली आंसू बहा रहे हैं।
तो एनडीए में थे, लेकिन जो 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 गठबंधन में जो दल थे,
गठबंधन, ये तो गठबंधन, ये तो हमारे गठबंधन में थे ही नहीं, हम लोग निर्दलीय लड़े, निहालुद्दीन जी जीते।
देखिए ये क्या कह रहे हैं? अच्छा
अब उतना मत खुलवाइए।
उस समय ही कह रहे हैं कि हम निर्दलीय हो गए थे।
हाँ तो निर्दलीय तो वह तो टिकट काटे का और congress का जो हर्ष हुआ है, तो यहाँ का पर मैंने कमेटी का भी then है।
अच्छा
आला कमान में गया कि औरंगाबाद औरंगाबाद congress का जो संगठित है वो कभी निर्दलीय देने चल जाएगा तो कभी कहने चल जाएगा, तो चलो भाई यहाँ सीट पे दे देते हैं rjd के, तो दे दिया, समझ गए?
ओ इसीलिए, इसीलिए टिकट मिल गया।
समझ ना? तो अपने गलती के भी तो कमी करें, दूर करें।
आ, देखिए, देखिए भाई साहब कुछ बोल रहे थे। हेलो आइए आइए इधर आइए, ना बोलिएगा, आइए आइए आइए, कुछ बोल रहे थे अभी पीछे से आप नहीं बोल रहे थे। अच्छा आप कुछ बोल रहे थे, बताइए।
हाँ बोलिए। जैसे कहे के मतलब यहाँ पर ही बोल रहे हैं कि congress ही तो अभी रामाधार सिंह बीजेपी का ही कार्यकर्ता है, बीजेपी का ही नेता है, बीजेपी का ही नेता है।
ये जवाब मिल रहा है आप लोग को।
आज घर छोड़ करके होटल पे रुके हुए हैं, कारण बता दें बीजेपी का प्रवक्ता।
बीजेपी से सवाल है, घर छोड़ करके होटल में रुके हुए हैं, इसके पीछे कारण बताइए।
देखिए, घर में कुछ कला होती है भाई मेरे, घर की कलहें होती हैं जिसमें चार भाई होते हैं तो चार भाई की नाराजगी होती है, लाजमी है, संभव है, हर घर की ये स्थिति है। तो भाजपा बहुत बड़ी परिवार है, इस परिवार में बहुत सारे सदस्य होते हैं जो छोटी मोटी बातों को लेकर अनबन होती है, और उस अनबन की कड़ी में रामाधार सिंह ने जो आपने पेपर में पढ़ा या जाना, बिल्कुल सही आपने जाना, उनका पेपर का स्टेटमेंट मैंने भी देखा। तो परिवार की छोटी मोटी विवादें होती हैं, उसको बैठ के सॉर्ट आउट कर लिया जाएगा, वो समय है उसके लिए। उन्होंने ये तो आगाह कर दिया ना कि हम आपसे अलग हैं, अब उनको मनाना हम लोगों की जिम्मेवारी बनती है, और वो दिन भी आप देखेंगे जब वो हमारे साथ होंगे।
नहीं, ये रामाधार सिंह लगातार मुखर होकर कह रहे हैं कि जो हमको हराएं उनको हराएंगे।
अरे रात का बयान सुबह तक भी बदलता है, ये राजनीतिक परिवेश है। आज आप उधर हैं, कल उधर हो सकते हैं। पारिवारिक मतभेद है, छोटी मोटी बात है, उसको बांट लिया जाएगा। अगर कुछ कमियां हम में रह गई होगी, हमारे माननीय सांसद में रह गई होगी, तो जाएंगे एक दूसरे के करीब जाकर के पटाएंगे और मामला पटेगी। कहीं हमारे यहाँ कोई इस बार अंतरकलह नहीं है।
देखिए राजद से लेते हैं, भाजपा में भी अंतरकला है, क्या कहेंगे?
यह राजनीति में होते ही रहता है और यह निश्चित तौर पर यह भाजपा के पूरे बिहार में अगले बार जब 2019 में चुनाव हुआ था तो 40 सीट में उनचालीस सीट यहाँ के जनता ने विश्वास जताया था भाजपा पर, लेकिन अब भाजपा के पास विकास का कोई मुद्दा बच चुका नहीं है। मैं यहाँ पर जो भी ऑडियंस साथी, मैं इन लोगों से जानना चाहता हूँ कि अब कब लाल पानी गिरेगा औरंगाबाद की धरती पर, आप कब गिरेगा?
देख लीजिए,
अब तो इनको तीन तीन बार लगातार चांस दिया गया। तो हम चाहते हैं कि जो सत्ता में है वह विकास की बात करे, मुद्दे पर बात करे, जात पात हिंदू मुस्लिम आपस में भटका कर, मुद्दे से भटका कर और जात पात में बांटने का काम नहीं करे। वह सत्ता में है और अपनी काम की गिनती गिनाए कि मैंने अब लगातार रहा है 20 साल 18 साल सत्ता में, तो जनता के औरंगाबाद की धरती के लिए क्या किया है। और मैं एक सवाल निश्चित रूप से मैं आपसे भी यह जानना चाहते हैं कि औरंगाबाद के धरती पर माननीय देश के प्रधानमंत्री जी आने का काम किए, लेकिन औरंगाबाद के औरंगाबाद जिला के नाम पर एक भी यहाँ के विकास के मुद्दे पर उन्होंने अपने मुखारबिंद से चर्चा करने का काम नहीं किया।
उन्होंने तो कहा कि उत्तर नहीं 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 उन्होंने कहा था कि उत्तर कोयल नहर मेरी गारंटी है।
और यह बहुत दुख की देखिए, तो ये तो लगातार भाजपा की जब जब जो है ना चुनावी मुद्दा जब जब आता है चुनाव का दरमियान, तो भाजपा के लगातार घोषणा पर घोषणा होते रहता है, नौकरी देने की बात होती है, लेकिन यही भाजपा सरकार जब सत्ता में आती है तो युवाओं को पकौड़े तलने की बात कही जाती है।
चौदह से गारंटी है।
चलिए ले लेते हैं भाजपा से। देखिए सबसे पहला सवाल तो उन्होंने कहा कि लाल पानी कब आएगा किसानों को, फिर उन्होंने आरोप लगाया कि पकौड़ा तलने की बात की जाती है, लगातार घोषणा पर घोषणा करते हैं आप लोग।
rjd के हमारे छोटे भाई का बात सुना, बहुत हंसी आती है साहब। सन 1972 में चुनाव हुआ था। सन 1972 के बाद पंचायती चुनाव से न जिला परिषद हुआ करते थे, न मुखिया हुआ करता था, न समिति, न अन्य कोई पंचायत प्रतिनिधि होते थे। 2001 में पंचायत का संशोधन हुआ, वो किसका राज था? अटल बिहारी वाजपेयी का राज था, जिसमें हम लोग चुन के आए। आज आपके पास अपने मुखिया परिचय दे करके या अपने अन्य कई पद की परिचय दे करके मैं आपसे बात कर रहा हूँ। वो 2001 का ही समय था, अटल बिहारी वाजपेयी के समय थी जब ये पंचायती राज गठित हुआ। जो निचली कड़ी है, निचली कड़ी का गठन हुआ। उस समय क्या था, जवाहर रोजगार योजना एक चलती थी, जवाहर रोजगार योजना चलता था। उस योजना के तहत लोगों को मतलब एक मजदूरी भी मयसर नहीं होती थी। और आज का दौर, जिस दौर में ये हमारे भाई अब आपने कहा कि कोई विकास की गति नहीं, आप याद करिए आज पंद्रहवीं एक पंचायत में विकास फंडिंग का एक पंद्रहवीं खाता है, जरा एक बार उस पर गौर फरमाइएगा साहब कि वो पंद्रहवीं का खाता पूर्व में कहाँ था, जिस इस पहले की सरकार में, और आज पंद्रहवीं का क्या पैसे का हुआ। आप देखिए मनरेगा का बजट केंद्र का प्रोजेक्ट है, ये केंद्र का कार्यकारिणी योजना है, पहले कहाँ था? और वही जवाहर रोजगार योजना जो 2001 में चुनाव हुआ उसको ये मनरेगा का रूप दिया गया। आज उसमें देख लीजिए कितना राशि जा रहा है, कहाँ जा रहा है ये राशि? विकास के मुद्दे पे ही तो जा रहा है। उत्तरी कोयल नहर की बात करते हैं, उत्तरी कोयल नहर सन 1978 से ही ये प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था और उस 78 में किसकी सरकार थी, वो किसके सरकार में प्रोजेक्ट का प्रारंभ हुआ? और प्रोजेक्ट प्रारंभ होने के बाद लगातार सरकार में आप रह गए congress के लोग, लेकिन उसको कार्य की गति देने का काम नहीं हुआ। बाद में जब हमारी सरकार बिहार और झारखंड में आई तो हम लोगों ने वो वन पर्यावरण विभाग का कुछ टेक्निकल इशू था जिसमें वन विभाग का उसमें एनओसी नहीं मिला, मिल पाया था। जब हमारी सरकार दोनों जगह पैरेलल बनी तो हमारा वो स्वीकृति मिला और आज वो फंड शायद 2400, 2500, 4000 करोड़ तक का वो फंड हो गया, जिसमें कुछ काम भी लगा हुआ है। आप कुटुंबा के क्षेत्र में जाकर देखिए, आप नबीनगर के क्षेत्रों में जाकर देखिए, उस नहर का कितनी तेज गति से काम चल रहा है साहब। कहीं कहीं आप ये क्यों नहीं देखते हैं कि लाया हुआ प्रोजेक्ट मेरा था, congress ये कहने से पीछे हट रही है। प्रोजेक्ट लाया हुआ आपका था और आपके लाने के बाद से आज तक आप भी सत्ता में रहे। जब से हम लोग सत्ता में आए कहीं ना कहीं उसमें अचानक से इतना जंग है, 30 साल 50 साल का जो जंग है वो अचानक से साफ नहीं होता है, कुछ समय लगता है, वही समय लग रहा है। और मैं मोदी जी की गारंटी थी, अभी आ करके दो को दो तारीख को आकर के गांधी मैदान में उन्होंने बयान दिया मेरी गारंटी में उत्तरी कोयल नहर है, मैं उत्तरी कोयल नहर का लाल पानी दूंगा। और मेरा विश्वास हमें ही नहीं हमारे पूरे विधानसभा वासियों को, लोकसभा वासियों को विश्वास हो गया है कि मोदी जी की गारंटी पक्की गारंटी है।
चलिए, अच्छा, congress से ले लेते, congress से ले लेते हैं जवाब पूर्ण रूप से कि उत्तर कोयल नहर में कह रहे हैं कि वह मृत हो गई थी योजना। नहीं, उधर से आइए, उधर से आप लोग, उधर से, उधर से, इधर कैमरा चल रहा है।
जो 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 भी जो भी उत्तर कोयल नहर में कार्य जो हुआ वह congress के ज़माने में ही हुआ, बाद के दिनों में बंद हो गया।
हम्म।
जहाँ तक बात है मंडल डैम, वहाँ पर हम लोग गए हुए थे, वहाँ फाटक नहीं लगा है। चौदह में गया में माननीय नरेंद्र मोदी जी चुनाव प्रचार में बोले थे कि मौका दीजिए नॉर्थ कोयल में पानी आ जाएगा। फिर जब उन्नीस के चुनाव आया तो डाल्टनगंज में जाकर के शिलान्यास किए, नहीं आया। अब चौबीस आ गया है, फिर आके कह रहे हैं कि पानी देंगे। तो पंद्रह साल तो हम देख रहे हैं कि हो गया, तो पंद्रह साल हो गया तो ठीक है, congress पार्टी के समय में नहीं हुआ, तो अब तो होना चाहिए था, अब तो होना चाहिए था। बिहार में भी nitishkumar हैं, वहाँ केंद्र में मोदी जी हैं, झारखंड में जो हो, तो आपको जब वन एवं पर्यावरण मंत्रालय से जब एन ओ सी मिल चुका है तो फिर मंडल डैम में फाटक काहे नहीं लग रहा है।
देखिए, कह रहे हैं कि फाटक काहे नहीं लगा।
बिल्कुल, आ, हमारे बड़े भाई संजीव भैया को जानकारी होगा, ये जानकार लोग हैं।
इनसे पूछिए कि जो आज के 2019 की बात करते हैं, 14 की बात करते हैं, तो जब एनओसी मिला वन पर्यावरण विभाग से कुटकू डैम का, तो वो फाटक भी बन के तैयार है और आज काम भी लगा हुआ है। नबीनगर आप चले जाइए, आप कुटुम्बा के क्षेत्रों में चले जाइए, लाल पानी के लिए जो रास्ता मार्ग प्रशस्त हो रहा है नहर का, वो आज काम लगा हुआ है, बहुत तेज गति से लगा हुआ है। चार हजार रुपया करोड़ खर्च होने जा रहा है उत्तरी नहर कोयल में। मैं कहता हूं कि मोदी जी की गारंटी में ये फर्स्ट प्रायोरिटी में उत्तर नहर कोयल है, जिसको आने वाला दिन में पूरा हो जाएगा। अचानक से सब कुछ नहीं होता है साहब, आपका सत्तर साल का लगाया हुआ जंग था, उसको साफ करना है हम लोगों को, समय लगेगा।
काहे जंग लगा दिया आप लोग सब?
मंडल डैम में जो है जब तक कि फाटक नहीं लगेगा तो आप नबीनगर में काम कराइए, मदनपुर के इलाका में नहर में काम लगाइए, उससे कोई फायदा होना होना नहीं है। जब डैम में पानी जमा ही नहीं होगा तो नहर में पानी आवेगा कहाँ से?
अच्छा,
सबसे पहला काम है मंडल डैम में जो है फाटक लगाना। सब काम छोड़ के पहले फाटक लगवाइए तब पानी आवेगा।
अच्छा, फाटक लगवा लेंगे बाद में बीजेपी से। आ, कुछ लोग अभी नए आए हैं और <coughs> कुछ लोग नए हैं, क्या नाम है आपका?
राणा आशुतोष सिंह मेरा नाम हुआ।
आ, बताइए, कुछ कहना चाह रहे थे आप।
देखिए, चुनाव है,
आप तो भगवा पहन के आए हैं इस बार।
बिल्कुल भगवा प्रत्येक मनुष्य के अंदर जो धमनियों में रक्त प्रवाहित हो रहा है, चाहे वो किसी भी धर्म और मजहब के अनुयायी हों, लेकिन भगवा ही सृष्टि का सार है, चूँकि आपके रक्त में भी भगवा ही है, इसलिए और प्रारंभ से सनातन ही सृष्टि का निर्माता है, आदि और अनंत सनातन ही है। और जो अभी महापर्व है, लोकतंत्र की महापर्व है, वो आदर्श आचार संहिता के अनुपालित करते हुए हम किसी भी कार्यक्रम को, किसी भी चीज़ को कर रहे हैं तो आदर्श संहिता को मानते हुए, आचार संहिता जो लगा हुआ है, आदर्श आचार संहिता के अनुकूल कर रहे हैं। और रही बात, राष्ट्र से बड़ा कुछ नहीं है, और राष्ट्र निर्माण में जिस प्रकार से माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जो कार्यकाल रहा, और इसकी प्रशंसा सिर्फ भारत में नहीं हो रही है, पूरे वैश्विक स्तर पे विश्व के सबसे कद्दावर और मजबूत यदि कोई लीडर है तो वर्तमान समय माननीय मोदी जी हैं। और दूसरा अवतारी पुरुष यदि माना जाए तो माननीय योगी आदित्यनाथ जी हैं, जो कि अच्छे अच्छे लंठ को संट कर दिए हैं। इसलिए ऐसे त्यागी और तपस्वी के बदौलत ही हमारा भारत पुनः स्वर्णिम काल में प्रवेश कर पाएगा। और आप देख सकते हैं कि जब भी कोई ऋषि अपने घर को त्यागा है तो वो राजघराने से ही रहा है, चाहे वो भगवान बुद्ध हों, चाहे चौदह साल वनवास काटने वाले भगवान श्री रामचंद्र जी हों, जब वो सत।
मतलब कष्ट को देखे जीवन में, तभी जाकर के उन्होंने परिवर्तन किया है। आज आप देख सकते हैं योगी जी भी सन्यासी, मोदी जी भी सन्यासी, इनके कार्यकाल में जिस प्रकार से गुंडे माफिया शांत हुए हैं और विकास की धारा बह चुकी है। मैं देखा था जी, मेरी उम्र ज़्यादा नहीं हो रही है, हमारे अभिभावक हैं बबलू भैया हैं, हमारे अभिभावक संजीव शाह हैं, तो इन लोगों के मुखाबिंद से भी हम सुने हैं और अपने नेत्रों से कुछ देखे हैं। मदनपुर बाजार बंद हो जाता था आज से पंद्रह साल पहले, पर्चा सट जाता था।
काहे बंद हो जाता? काहे काहे? कौन सड़ता था?
आताताइयों नक्सलियों का यह दबदबा यहाँ था कि कोई भी व्यापारी, कोई भी किसान जो बड़ा किसान है और कोई भी व्यक्ति बिना लेवी दिए हुए बड़े-बड़े कोई भी कंस्ट्रक्शन कंपनी जैसा आप आज देख रहे हैं, उद्योग धंधा जिस प्रकार से कम समय में हम्म,
आते हैं, आते हैं आप पर, आपके पास आते हैं, ये सब जवाब ले लेते हैं तनी राजद से।
जी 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 जी
देखिए, कह रहे हैं कि पंद्रह साल पहले आप ही की सरकार थी और यहाँ बाजार जो बंद हो जाती थी, क्या कारण था बंद हो जाता था?
देखिए, उनका जो अपना राय है वो रखने का इन्होंने काम किया और पंद्रह साल पहले उसमें हम लोग का भी बहुत छोटा थे, उसमें ज़्यादा ख्याल नहीं रह पाया है। और ये जो जंगल राज की बात कर रहे हैं, यानी नक्सली साटता था, यानी जंगल राज, तो या आपको अभी पहले बोल के हम गए कि यह राज में क्या हो रहा है। अगर या राजद की सरकार में कोई तरह के धांधला मामला आता है तो जंगल राज हो जाता है, और एनडीए की सरकार में मामला आता है तो मंगल राज हो जाता है। यही निश्चित तौर पर आपको जो है से मेडल जीतने वाली पहलवान के साथ जो रोड पर जो किया गया, उसकी जब मेडल जीत के गई तो मोदी जी उनके साथ फोटो खिंचवाए और उनको घसीट कर रोड पर मारा गया, तो मोदी जी उसमें कहाँ थे?
कैसे कैसे मंगल राजा जाता है? क्या कह रहे हैं ये?
क्या ऐस, ऐसा है कि सर्वप्रथम मैं अपने भाई को एक बोलूँगा कि पहला पहली बात, मैं जितनी भी बातों को रखा उसमें जंगल राज शब्द मैं कहीं प्रयोग किया हूँ, कहीं जंगल राज शब्द का मैं प्रयोग तो नहीं किया।
हाँ हाँ हाँ।
इसके बावजूद भाई ऐसा आपको लगता है कि आज से 10 साल 15 साल पीछे का जो काल था वो जंगल राज था, तो इसको आप अपने मुखाबिंद से फिर यहाँ पर क्यों रख रहे हैं? इसमें तो हमें हंसी आ रही है। मैं किसी भी कार्यकाल को कलंकित नहीं किया हूँ, किसी भी कार्यकाल को कभी उल्टा नहीं बता रहा हूँ। आप देख सकते हैं, मैं एक मिनट मेरे यंग बंधु आप लोग शांत रहिए।
अच्छा रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए राणा भाई, ये कुछ कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं?
कह रहे हैं कि यहाँ पे कि देश में कोई समस्या नहीं है, रोज़गार के लिए समस्या नहीं है, नहीं समस्या है।
अच्छा, रोजगार समस्या है। हाँ, देख लीजिए, बड़ा आरोप है रोजगार। हाँ बोलिए, बोलिए।
कमान है।
दूसरा देश में जा रहे हैं बाहर।
मैं एक बात बोलता हूँ,
हाँ बोलिए, बोलिए, पहले नाम बताइए।
मेरा नाम राम पुकार सिंह है।
अच्छा, कहाँ से हैं चाचा?
सलैया से हैं।
अच्छा बताइए।
मेहनत से कमाने वाला का रोजगार के कमी इस धरती पर नहीं है, समझ गए नहीं?
बस देख लीजिए
और जो जो व्यक्ति जो व्यक्ति मेहनत से चोरी करना चाहता है उसके वो सरकारी वो सरकारी रोजगार चाहता है। तो रोजगारी की क्या जरूरत है? रोजगार हर जगह रोजगार है।
चाचा, चाचा कह रहे हैं कि रोजगार की आवश्यकता है, जो मेहनत करेगा, युवा है, बताइए।
रोजगार के लिए वहाँ जाएं, दूसरा जगह जा रहे हैं, बिहार में कारखाना खोलना चाहिए ना।
अच्छा देखिए कारखाना की बात कर रहे हैं लोग।
तो बिहार में कारखाना खोले तो बिहार गवर्नमेंट को चाहिए ना। सत्रह साल से आज इतना दिन से बिहार गवर्नमेंट था तो कहाँ कारखाना खोला?
मैं बताता हूँ, विकास जो है बाबू, आपकी बातों से मैं अवगत हूँ।
बताइए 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 बताइए,
भारत जो है, एक, एक मिनट, एक मिनट मैं बता देता हूँ, मैं बताना चाहता हूँ चितरंजन जी, भारत जो है वह मध्यम वर्गीय परिवारों का राष्ट्र है। नब्बे प्रतिशत लोग यहाँ मध्यम वर्गीय हैं। मैं मानता हूँ आप लोग संघर्षरत हैं, अभी अध्ययन अध्यापन में हैं।
शांत रहिए, शांत रहिए।
बाबू हम भी इस युग को, इस कष्ट को झेले हैं, संघर्षरत रहे हैं। दो बार हमारा यूपीएससी पीटी निकला है और एक बार सीपीएफ में भी मेरा सिलेक्शन हुआ था, जो कि एग्जाम कंडक्ट करती है।
अच्छा रोजगार बड़ी मुद्दा है या नहीं है?
और रोजगार, रोजगार मुद्दा है, रोजा, रोजगार मुद्दा है।
नहीं नहीं, रोजगार बड़ी नहीं मुद्दा है।
मैं चितरंजन जी वहीं पे आ रहा हूँ। रोजगार के लिए विकास एक क्रमिक प्रक्रिया है। पंद्रह साल पहले मदनपुर बंद हो जाता था, आज देख रहे हैं कि तरह तरह की छोटे छोटे कल कारखाने उद्योग यहाँ पे खुल रहे हैं। तो आने वाले दस वर्ष प्रतीक्षा करो बाबू, रोजगार भी मिलेगा, सुरक्षा भी मिलेगी, शांति भी होगी।
आते हैं यहाँ देख लीजिए, देखिए हरिहर झंडा, लो बात करते आते हैं, हरिहर झंडा पहन कर खड़े हैं भाई साहब। क्या नाम है आपका?
मैं अवधेश यादव, प्रखंड अध्यक्ष पंचायती राज प्रकोष्ठ राष्ट्रीय जनता दल मदनपुर।
राजद से हैं। देखिए कह रहे हैं कि दस साल और इंतजार कीजिए, रोजगार मिलेगा।
रोजगार तो 2014 में जब मोदी जी आए तो झांसा दे करके आए कि प्रत्येक वर्ष हर एक नागरिक को मतलब हर दो करोड़ रोजगार मिलेगा, काला धन वापस ला करके हर एक नागरिक को पंद्रह पंद्रह लाख रुपया खाता में दूंगा। हम भी छः गो भाई थे, हम भी जल्दी जल्दी खाता खुलवाए, सोचे कि भाई पंद्रह छः के नब्बे, दो गो माता पिता थे, उनको, उनको भी दो गो, छः दो आठ गो हो गए, समझे कि नहीं। अब छः गो हम लोग पत्नी थी अथी भाई के, हम लोग मन हो गए छः दूनी बारह गो, समझे कि नहीं।
उधर से आइए, उधर से,
और समझे कि नहीं, जिस तरह से अब जनता जाग चुकी है, मोदी जी के झांसा में पड़ने वाला नहीं है।
बताइए बताइए।
मंदिर मस्जिद के नाम पर।
लेते हैं चाचा से भी हम। नहीं नहीं, आप झांसे में आने वाले नहीं है लोग। नाम क्या है आपका पहले बता दीजिए।
प्रमोद कुमार सिंह, मैं रछौल के रहने वाला हूं और बीजेपी के जैसा रीढ़ नेता, मोदी जी के जैसा धरती पर कोई नहीं है।
हम्म, देखिए, हाँ हाँ,
न हुआ है, नहीं है, न हुआ होगा।
अच्छा
कुछ आदमी जो है बरगलाने का ही लोग काम कर रहे हैं कि ऐसे मंदिर बन गया, ऐसे मंदिर बन गया, ऐसे मंदिर। मंदिर किसके बाप के पैसा से बन गया? हम चंदा दिया, हमारे हमारे पैसे से मंदिर बना।
अच्छा,
अभी साउथ में यहाँ से ज़्यादा मंदिर है, साउथ का स्थिति जान लीजिए। एक पटना में महावीर मंदिर है, पटना महावीर महावीर मंदिर,
उससे एक हॉस्पिटल संचालित होती है,
आपको कैंसर हॉस्पिटल, ऐसा ऐसा हॉस्पिटल कितना चलाता है। 800 करोड़, 1600 करोड़ चंदा जमा हुआ है मंदिर का।
तब मंदिर बना।
हाँ, मंदिर बना तो 800 करोड़ उसमें लगा है। वो 800 करोड़ में हॉस्पिटल खुलेगा, उसका व्यवस्था मंदिर के द्वारा होगा, राम मंदिर के द्वारा होगा। राम मंदिर में बरगलाने वाला कार्य नहीं हो।
आप कह रहे हैं, देख लीजिए, रुक जाइए रुक जाइए रुक जाइए, ले लेते हैं जवाब।
ये मंदिर मंदिर से देश का विकास नहीं होगा। यहाँ शिक्षा चाहिए, रोजगार चाहिए, शिक्षा चाहिए।
अच्छा रुक जाइए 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 रुक जाइए, लेते लेते लेते। क्या नाम हुआ आपका? नाम क्या?
मैं सुनील सिंह, मैं किसान हूँ।
हाँ हाँ हाँ,
पंद्रह साल राबड़ी लालू के शासनकाल में बिहार की जनता जंगल राज में, आतंकवाद में परेशान थी। अब जो है सो कुछ शांति हुआ है। मोदी जी के राज में राष्ट्र विकास कर रहा है, विश्व में भारत का नाम हो रहा है, हर क्षेत्र में डिमोनेटाइजेशन के काले धन पर अंकुश लगा, आपको उग्रवाद पर उग्रवाद पर नियंत्रण लगा। आज महिलाएं 12 बजे रात में भी निफिक्र घूम रही हैं, सब सब कुछ शांति से हुआ, देश विकास के रास्ते पर चल रहा है। ये कौन कहता है? ये जंग पुनः जंगल विरोधी लोग पुनः जंगल राज की ओर भारत बिहार जैसे था वैसे फिर भारत को ले जाना चाहते हैं।
अच्छा, वो करिया टोपी वाले कुछ बोल रहे हैं। नहीं नहीं, करिया टोपी वाले बोल रहे हैं। आइए आइए, का है
कुछ नहीं बोलेंगे हम, कुछ नहीं, मालिक यही बोलेंगे, हम कुछ नहीं बोले, हमको कुछ, हम कुछ बोलवे नहीं करते हैं, हम गूंग हैं।
का है का है का है का है ना,
जय श्री राम काहे बोल देंगे जी?
देख लीजिए, नहीं नहीं बताइए ना। <coughs> आइए आइए,
काला काला सुनिए, जब नोटबंदी हुआ उसके पहले मनमोहन सिंह की सरकार थी, नोट छापा था तो इटली की कंपनी छापी थी, सेम सीरीज का नंबर का नोट इंदिरा ये rahulgandhi और सोनिया गांधी के घर में पड़ा था, बैंक के एटीएम से उसी का डुप्लीकेट नोट निकलता था। मोदी जी ने बाध होकर के नोटबंदी किया, नोटबंदी किया। आज उग्रवाद के नाम पर पैसा लेकर के लोग जमीन में गाड़ के रखे हुए थे, वो सारे के सारे पैसा बेकार हो गए, कागज का टुकड़ा हो गया।
देख लीजिए, कुछ कह रहे थे
गिरा गिरिराज सिंह के घर में से एक करोड़ रुपया पकड़ाया, उसको पर आज तक आज तक कोई
गिरिराज सिंह के घर से एक करोड़।
ठीक है, सुनिए, चार हजार करोड़ रुपया धीरज साहू जो राज्यसभा के सांसद हैं, जो चलते थे rahulgandhi के साथ, वो जो आज न्याय यात्रा में उनके घर में पकड़ाया चार हजार करोड़।
हाँ,
महिला सशक्तिकरण की लोग बात करते हैं, मन, मह,
नहीं नहीं महिला नहीं, अभी अभी जिस मुद्दे पर बात करें हम आएंगे महिला के।
नहीं नहीं पहले बोल के गए हैं, मह-, मणिपुर में जिस तरह से महिला, महिलाओं को नंगे घुमाया गया, म-, महिला पहलवानों को किस तरह से घसीट करके, घसीट करके ब-, उन लोग के साथ में इन्हीं का विधायक जो है तो किस तरह से बलात्कार किया उन लोग के, यूपी में कुलदीप सेंगर जो विधायक है किस तरह से बलात्कार किया, हम लोग महिला सशक्तिकरण
देखिए, देखिए, रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, मेरा, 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 मेरा बात सुनिए, मैं
राजद के बंधु सुनिए सुनिए, मैं राजद के बंधु को याद दिलाता हूं कि लालू जी के दो बेटे हैं, तेजस्वी और तेज प्रताप। उन्होंने अपनी पतोहू के साथ, अपनी पत्नी के साथ जो प्रताड़ना किया, और उन्हीं के जो विधायक थे नवादा के राजबल्लभ यादव, राजबल्लभ यादव क्या किए नहीं किए सब कोई जानता है, समझे?
अच्छा देख लीजिए, देख लीजिए,
मोदी जी अपने पत्नी को सात फेरने, सात फेरा के कसम खाए थे, मोदी जी अपने पत्नी को जो है से अभी तक उसको घर से निकालने के भाग भाग दिए। आओ, आओ सुनिए, मोदी जी हिंदू, हिंदू के बात करते हैं, मोदी जी के जब माँ मर गई तो हम बाल तक नहीं छिलवाए, इन लोग हिंदू के बात करते हैं, हिंदू बात करते हैं लोग।
अच्छा रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए।
उनको नहीं पता है।
सबसे पहले चलिए शांति, रुक जाइए, रुक जाइए।
हेलो, ये जो आप
पहले, पहले मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात, मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात, मेरी बात, मेरी बात, नहीं नहीं, मेरी बात, मेरी बात सुननी होगी, मेरी बात सुननी होगी सबसे पहले।
जो जो ज्ञान है, जो सुनिए,
नहीं नहीं, मेरी बात, हेलो रुक जाइए, मैंने सुनिए, हाँ नहीं, हम बता रहे, बता रहे, आ रहे, आ रहे आपके पास आ रहे, नहीं नहीं, आ रहे, आ रहे हैं, मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ आपको, मैं, मैं आपको जानता हूँ।
आपकी बात सुनेंगे, आप हमसे बेसी जानिएगा तब ना। है चालीस साल मैं पत्रकारिता किया हूँ, आप हमसे बेसी जानिएगा तब ना। मैं अभी भी कर रहा हूँ।
थोड़ा सा राउंड, राउंड बना लीजिए, दूरी बना लीजिए आप लोग, आप लोग पहले नियम में आ जाइए, उसके बाद हम सबसे सबका राय लेंगे, ठीक है। देखिए आए हैं, बताइए, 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 हम्म, माइक हम पकड़ लेंगे।
कहना है कि हाँ, माइक आप पकड़े रहिए। कहना है कि युवा लोग आज के टाइम में जितना है, जात जात पात से अगर उठ के बात करेंगे तो एक हज़ार परसेंट मोदी जी की गारंटी पर विश्वास करते हैं।
चलिए,
इसलिए इसलिए चूंकि जात का यह नहीं है, आप जात पात को 20 साल पहले के जो था उसको आप चेंज करिए युवा लोग, भाई साथी लोग। इसलिए मेरा नाम राकेश सिंह सिसोदिया हुआ, मेरा घर आजन हुआ और, और मैं पूर्व लोजपा का प्रखंड अध्यक्ष भी रहा था में।
क्या नाम है आपका, कहाँ से हैं? चलिए, अभी वर्तमान में कहाँ है?
नहीं, वर्तमान में मैं एक सामाजिक कार्यकर्ता हूँ, भाजपा का सिपाही हूँ।
चलिए,
बिल्कुल ये सही कह रहे हैं। और रहा बात रोजगार का, तो सरकारी सेक्टर में आप रोजगार चाहते हैं कि निजी क्षेत्र में? यदि आप निजी क्षेत्र में रोजगार चाहते हैं तो आप स्वरोजगार की ओर भागिए, और सरकारी सेक्टर में यदि आप रोजगार चाहते हैं तो आपको एक अरब चालीस करोड़ की आबादी में मात्र एक करोड़ सरकारी सेक्टर में जॉब कर सकते हैं, इससे वैसी कैपेसिटी नहीं है। आप स्वरोजगार कीजिए। रही बात मंदिर की, तो मंदिर से अनेक अनेक लोगों का पेट पलाता है, और मंदिर ही नहीं बन रहा है पैसे से, बहुत बड़े बड़े मस्जिद भी बन रहे हैं, तो उस पर कोई सवाल नहीं होता है। हमारे मंदिर पर क्यों सवाल हो रहा है?
मंदिर, रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए। मंदिर पर ही क्यों सवाल आप लोग खड़ा करते हैं?
मंदिर पर इसलिए सवाल है कि मंदिर का उद्घाटन जो किया गया बिल्कुल चुनावी मुद्दा रहा।
यह राम मंदिर का, अयोध्या का मंदिर का उद्घाटन रामनवमी के दिन होना चाहिए। यह जो है से राजनीति मुद्दे के तहत, यह जो है से राजनीति मुद्दे के तहत आचार संहिता लगने से पहले जो है सो उद्घाटन करके बिल्कुल राजनीतिक लाभ उठाने की बात कहते हैं। और एक सवाल
सुनिए, सुनिए, मेरे सुनिए, मंदिर बनाया मोदी ने नहीं बनाया, मंदिर बनाया उसका एक ट्रस्ट है, सुनिए एक ट्रस्ट है, वो मंदिर निर्माण समिति का ट्रस्ट है, माननीय चंपत राय जी उसके अध्यक्ष हैं। उन्होंने अपने प-, पंचांग के अनुसार पंडितों से, विद्वान आचार्यों से तिथि मुकर्रर करके यह जो अभिजीत मुहूर्त में उन्होंने मंदिर का उद्घाटन कराया। जो ये बोल रहे हैं हमारे राजद के बंधु, इनको पता नहीं कि मोदी ने अपने पत्नी को छोड़ा। जो आदमी संन्यास ले लेता है, जो संन्यास परंपरा को पालन कर लेता है, वो मौत मरना जीना में बाल नहीं बनाता है।
अच्छा, पीछे एक बाबा है,
दूसरी बात, और दूसरी बात सुनिए, जिनको नहीं पता है ज्ञान हो रहा, और जो जो सांसारिक से जो सांसारिक से जो अलग हो जाते हैं उनको पत्नी परिवार भाई सब छोड़ देना पड़ता है, जो संन्यास परंपरा में चले जाते हैं।
सुनिए चाचा, देखिए उंगली उठा रहे हैं उधर से, इधर इनका भी जवाब लेते हैं, बताइए।
हम उनका जवाब देना चाहते हैं। वो बोले कि आचार संहिता के टाइम क्यों मंदिर का उद्घाटन हुआ, ठीक है, तो हम ये पूछना चाहते हैं कि आखिर वो मंदिर तो सत्तर साल से लड़ाई चल रहा है, congress पाँच सौ साल से वहाँ के लोग चप्पल नहीं पहनते हैं, ठीक है, तो हमको ये बताइए कि आप लोग उसका फायदा congress क्यों नहीं उठाया? वो मंदिर बनवा के वो भी तो वोट बैंक बटोर सकता था, तो हाँ वो भी तो वोट बैंक बटोर सकता था, क्यों नहीं गए?
congress से सवाल है,
अगर जो वो हिंदू है तो क्यों नहीं गए?
congress से, congress से सवाल है कि आप लोग को निमंत्रण मिला तो आप लोग काहे नहीं गए और सब आप लोग फायदा क्यों नहीं उठाए? आप लोग सीधा हो जाइए, आप लोग सीधा, आप लोग सीढ़ी किनारे
मन, मंदिर, मंदिर या मंदिर या धर्म, मंदिर या धर्म आस्था का विषय है। मंदिर या धर्म यह आस्था का विषय है, कौन जाएगा कौन नहीं जाएगा इसके बारे में कोई टीका टिप्पणी।
नहीं नहीं, उस युवा का सवाल था कि जो, अ, भाजपा आज जो फायदा उठा रही है उस फायदा को आप क्यों नहीं उठाए?
मंदिर, मंदिर का ताला जो है राजीव गांधी के समय में खुला था, वीर बहादुर सिंह उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, तब से पूजा होना शुरू हुआ है। अब इनके समय में, इनके समय में हुआ है, अच्छा बात है। congress ताला खुलवाया था प्रारंभिक दौर में, जब भी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री वीर बहादुर सिंह थे, पूजा वहाँ हो रहा था।
इधर सवाल ले लेते हैं, कुछ बोल रहे थे, बताइए।
हम बोल रहे हैं जैसे अभी भी हम कह रहे हैं कि मैं laluyadav के वोट दूंगा, जोगता बताइए laluyadav के।
हम्म,
laluyadav के दो बेटे, जोगता आप जान रहे हैं। यादव में इन लोग से बेसी पढ़े लिखे हैं कि नहीं?
तो जोगता जिस व्यक्ति को सचिवालय नहीं कह रहा, कहने आ रहा है, शौचालय कह रहा है, शौचालय में लेके गाड़ी चलो, उस आदमी को मैं मुख्यमंत्री बनाऊं?
अच्छा,
जिस आदमी को अनपढ़, आज laluyadav के ब्रांड हटा दीजिए तो उनके दोनों बेटे की क्या स्थिति होगा? कोई भैंस चराने के लिए नहीं रखेगा, कोई भैंस चराने के लिए नहीं रखेगा इन लोग को।
अच्छा, देखिए बड़ी आरोप है, भैंस चराने के लिए भी आपके नेता को नहीं रखेंगे।
बिल्कुल इनकी जो आरोप है, इनकी जो आरोप है बिल्कुल बेबुनियाद है। इस आरोप में इनका कोई दम नहीं है। और आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने आज के बिहार के धरती के लिए आइकॉन युवाओं के दिलों के धड़कन बन गए हैं। तेजस्वी प्रसाद यादव ने बिहार के धरती पर युवाओं को दिलों के धड़कन बन गए हैं। और मैं भाजपा के तमाम कार्यकर्ताओं से आज जानना चाहते हैं कि 15 साल और 20 सालों की उनकी जो कार्यकलाप आपको याद आ रहा है, लेकिन 17 साल बनाम 17 महीने में माननीय nitishkumar जी के साथ रहकर चार लाख, चार लाख लोगों को नौकरी देने का काम किया, यह ख्याल नहीं आ रहा है।
अच्छा, युवा ही उत्साहित है। आइए आइए, इधर आइए, इधर आइए, इधर आइए, इधर। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अमोद कुमार है।
बताइए, बड़ी खुश हैं आप, बताइए, बड़ी खुश हैं।
हाँ, तो बड़े खुश रहेंगे, खुशी की बात है।
हाँ, काहे खुश हैं?
खुशी की बात है कि सत्रह साल और सत्रह महीना में जो लालू प्रसाद तेजस्वी प्रसाद ने जो काम करके दिखाया है और जो दिखाया है आज तक कोई नहीं दिखाया है। और बोल रहे हैं, एक मेरा नेताजी एगो बोल रहे हैं कि से लालू जी भैंस चराने वाले हैं, तो हम लोग तो भाई गोवाला हैं, भैंस चराते हैं,
नहीं नहीं, वो कह रहे हैं कि लालू जी का लेवल हटा दिया जाए तो उनके बेटा भैंस चराने लायक भी नहीं है।
भैंस चराने लायक नहीं है, भैंस चराने लायक आज भी उनके बेटा भैंस चराते हैं और चलाते भी रहेंगे, ठीक है। और, और चरा अगर भैंस अगर सुनिए हेलो, अगर भैंस नहीं चराएंगे आज, अगर भैंस नहीं चराएंगे तो आज इतना, आज हम लोग जो laluyadav का जितना भी परिवार लोग हैं, अगर भैंस नहीं चराते तो बच्चों को दूध पीने के लिए नहीं मिलता।
अच्छा ठीक है, देखिए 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 देखिए, एक रुक जाइए, रुक जाइए, हाँ ले लेंगे, ले लेंगे।
हाँ।
इनका कुछ कहना है,
वो बोल रहे हैं कि मतलब चारा, वो बोल रहे हैं कि भैंस चराते हैं, तो ये क्यों नहीं बताए कि एक हजार करोड़ के चारा भी खा गए और डकार तक नहीं मारे, ये भी बताइए। और एक मिनट, एक मिनट, ठीक है। वो भैया देखिए, आ, हम तो कुछ नहीं, हम किसी का सपोर्टर नहीं है, लेकिन वो rjd, rjd पहन के घूम रहे हैं। laluyadav के दोनों बेटे अनएजुकेटेड हैं, ठीक है। तो हमको ये बताइए,
दोनों अनएजुकेटेड नहीं है, एक नौवीं है और एक प-, अच्छा
तो नौमी क्या होता है आजकल? कुछ होता है? नौमी करके हमको नौकरी मिलेगा? नौमी करके हमको नौकरी मिलेगा?
नहीं नहीं, हमसे नहीं, उनसे पूछ लेते हैं।
टेंथ के बाद मिलता है। तो हम हाँ ठीक है, एक मिनट, हमको मेरा सवाल पहले पहले सुनिए। उनका कहना है वो गमछी लेके घूम रहे हैं, ठीक है, तो हमको बस ये बता दें कि लालू, अरे ठीक है, वो तो भगवा है भाई, ये हमारा शान है, इसके इसका सूर्य ऐलान करता है।
चाचा भी लेके घूम रहे हैं। हाथ में छोड़िए ना।
हाँ सुनिए एक मिनट, आप मेरा सवाल, आप मैं, आप आप मेरा फोकस कीजिए, पहले फोकस, पहले फोकस। तो laluyadav जी हमको हमको बस ये बता दें कि वो ये क्यों नहीं सोचते कि वो बस अपने, वो अपने बेटा को, अपने बेटी को, अपने सारा जितना भी रिलेशन वाले हैं उनको ही क्यों डेवलप कर रहे हैं, इनको क्यों नहीं डेवलप कर रहे हैं? ये पढ़े लिखे हुए हैं तो इनको क्यों नहीं कुछ बना रहे हैं?
अच्छा, rjd के प्रवक्ता यहाँ पर हैं, उनसे पूछ लेते हैं। भाई कह रहे हैं परिवारवाद पर बड़का चोट है।
नहीं, ठीक है, अच्छी बात। मैं परिवारवाद के सवाल पर मैं जवाब देना चाहता हूं कि अभी जो पहली चरण का जो चार चु-, चार लोकसभा का चुनाव है, या निश्चित रूप से जमुई का हो, नवादा हो, गया हो, औरंगाबाद हो, या चारों में भाजपा ने परिवारवाद का टिकट देने का इन्होंने काम किया है। मैं जानना चाहता हूं कि सुशील सिंह कौन है, जमुई से चिराग पासवान जी के जीजा कौन है, मांझी जी कौन है। ये तमाम जो भाजपा के है ना एनडीए गठबंधन के, ये चारों परिवारवाद है। इनको अपना परिवारवाद नहीं दिखता है। भाजपा के कार्यकर्ता को सिर्फ लालू नीतीश तेजस्वी, लालू जी और तेजस्वी जी परिवार दिखते हैं। मैं इनसे जानना चाहता हूं पर्सनल कि आप मन से बताइए कि आपके परिवार में तेजस्वी जी के पर-, प्रयास से कितने लोगों को नौकरी मिला।
सिस्टम से आइए, अब सुनिए ना, आपको बोल दे रहे हैं, एगो rjd से पूछिए, एगो बीजेपी पार्टी से पूछिए, ये ना कि खाली बीजेपी वाले से पूछिए।
जिसका माँ मुख्यमंत्री, बाप मुख्यमंत्री, दुनिया के सब डिग्री उनके पास में होता, तेजस्वी जी के पास में, अगर उनको उन, समझे कि नहीं, मगर उन्होंने फर्जी डिग्री लेने का काम नहीं किया, फर्जी फर्जी डिग्री लेने का काम नहीं किया।
हो गया था, एगो सीट भी नहीं आया था पूरे लोकसभा में, एगो सीट नहीं आया था, अकेले अकेले चुनाव लड़ा था। तो
हाँ बोलिए,
किसी को इतना नीचा नहीं गिराना चाहिए, बोल रहे हैं हम, हम बोल रहे हैं, कोई ना, सुनिए ना,
चलिए आप चुप रहिए, आप लोग चुप रहिए, चलिए आप लोग चुप रहिए, सुनिए, अरे सुनिए इधर, ए, ए, इधर सुनिए, इधर सुनिए, इधर सुनिए, इधर मेरा बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, अरे मेरी बात सुनिए, आते हैं सवाल पर। हाँ हाँ हाँ, मेरी बात सुनिए, आप शांत रहिए, आप शांत रहिए।
पहली चीज ए, अगर हम लोग चारा चोर कह रहे हैं तो ये हम तो नहीं कह रहे हैं, पूरा मीडिया पूरा सिस्टम जेल गए न्यायालय कह रहा है, तो न्यायालय पर विश्वास नहीं है।
हाँ न्यायालय,
जगन्नाथ मिश्रा चारा चोर नहीं थे। जगन्नाथ मिश्रा को जो है भाजपा में थे तो बरी हो गए, दूध के धोए धोए धोआ गए, और लालू जी चारा चोर हो गए जो भाजपा में रहते हैं।
चलिए चलिए, आप
और लालू जी
साइड होइए, साइड होइए, आप लोग।
जिंदाबाद।
चलिए।
लोकसभा को लोग मिनी चित्तौड़गढ़ कहते हैं। यहाँ की जनता, यहाँ की जनता बहुत बुद्धिजीवी है, सोच समझ के निर्णय लेते आ रही है और इस बार भी निर्णय लेगी। और यहाँ के चुनाव में प्रचंड बहुमत से जो एनडीए के उम्मीदवार है सुशील सिंह, रिकॉर्ड मत से जीतेंगे। और परिवारवाद की पार्टी, घोटालेवाद की पार्टी, जंगल राज की पार्टी यहाँ से दूर भागेगी।
अच्छा चलिए, एक सवाल मेरा सुन लीजिए सब कोई शांति से।
बीजेपी हाय हाय, बीजेपी हाय हाय।
एक सवाल सुनिए, एक सवाल।